हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के हमारे नए क्लास में। कल के कल से आपकी यूपी बोर्ड एग्जाम स्टार्ट हो जाएँगे। हिंदी का पेपर आपका पहला है, तो इसीलिए आज जितने भी क्लासेस आपको मिलेंगे हिंदी के ही मिलेंगे, ताकि आपका पेपर सौ में सौ का हो। आपने पिछली कई वीडियोस देखी होंगी, अगर नहीं देखी है तो आपको बता देते हैं। कई टॉपिक्स हम यहाँ पर क्लियर कर चुके हैं, जैसा कि हमने आपको गद्यांश बता दिया है, पद्यांश बता दिया है, ठीक है। और फिर उसके बाद हमने आपको जीवन परिचय बता दिया कि किस तरीके से आपको लिखना है। साथ ही साथ हमने पूरी व्याकरण, व्याकरण में जितना भी कुछ आता है, संधि विच्छेद है, विभक्ति वचन है, शुद्ध वाक्य है, अनेकार्थी शब्द है, मतलब जितना भी व्याकरण पंद्रह नंबर की पूरी आती है, पूरा डिटेल कर दिया कि किस तरीके से आपको कॉपी पर रिप्रेजेंट करना है। और उसके बाद हमने आपको पत्र लेखन भी बता दिया, मतलब आवेदन पत्र जो आता है उसका पैटर्न क्या होगा, किस तरीके से आपको उसको लिखना है, एक ही पेपर पे लिखना है। आप वीडियो देखेंगे तो आपको सबको समझ में आ जाएगा। अभी तक आपने वो सारी वीडियोस नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट का लिंक जो है वो हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे और कॉमेंट भी पिन कर देंगे, आप डायरेक्ट वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। आज का जो क्लास है इसमें हम आपको पढ़ाएंगे संस्कृत के बारे में। देखिए संस्कृत जो खंड है, इस खंड से केवल दो चीज़ें आती हैं आपके पेपर में। पहली जो होती है वो आता है आपका गद्यांश। क्या आता है? गद्यांश। उसका आपको अनुवाद करना होता है, ठीक है। उसका संदर्भ भी लिखना होता है और साथ में अनुवाद आपको करना पड़ेगा। संदर्भ में क्या लिखना होता है, केवल आपको चैप्टर का नाम देना होता है बस, ठीक है। और साथ में इसका हिंदी अनुवाद। दूसरी चीज आपकी क्या आती है इसमें, दूसरी चीज आपकी आती है एक श्लोक होगा और श्लोक का आपको हिंदी अनुवाद लिखना पड़ेगा। कुल मिलाकर आपको इसमें दोनों के हिंदी अनुवाद लिखने होते हैं। एक गद्यांश का हिंदी अनुवाद आता है, एक श्लोक का आता है। तो दोनों ही चीजें हम आज के क्लास में क्लियर कर देंगे कि कौन-कौन सी आपको पढ़नी है। देखिए पढ़ना जितना जितना आप ज़्यादा पढ़ पाए पढ़ते रहिए, लेकिन जो आज की क्लास में बता रहे हैं इसको छोड़िएगा मत, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये सारे। देखिए पहला चैप्टर तो है हमारा आज का संस्कृत का, संस्कृत भाषाया महत्वम। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इससे ही हर साल एग्जाम में आता है हर एक, ठीक है। पिछले साल भी इसी चैप्टर से आया था, अभी हम आपको बताएंगे कौन सा। ये देखिए सबसे पहले ये वाला इसमें जो लगा हुआ है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, संस्कृतस्य साहित्य सरसम। मतलब आपको पूरा जो ये लिखा हुआ है ये सारा लिख के क्वेश्चन आएगा, पूरा पैराग्राफ लिखकर आपको क्या करना होगा, केवल आपको संदर्भ डालनी होगी हेडिंग, और उस संदर्भ में आपको लिख देना होगा कि प्रस्तुत संस्कृत खंड काव्य जो है हमारी संस्कृत खंड, हिंदी के संस्कृत खंड काव्य से लिया गया है, और इस पार्ट मतलब इसके जो पा-, पार्ट है और वो कौन सा है हमारा संस्कृत भाषा है महत्व में। इतना सब कुछ हम लिख देते हैं संदर्भ में। फिर उसके बाद आपको हेडिंग डालनी होगी हिंदी अनुवाद। हिंदी अनुवाद डालने में आपको जो भी मान, मान लिया आपका ये आया है तो आपको इसका हिंदी अनुवाद कर देना है, ठीक है। अब जो लास्ट ईयर हमारा आया था एग्जाम में वो ये वाला आया था, ठीक है। तो ये वाला काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए आया भी कितनी बार ये सन में, लिखा हमने लगा भी रखा है, चौदह में, पंद्रह में, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस और इवन यहाँ पर बाईस में भी आया था। तो इसलिए यार इसको बिल्कुल भी मत छोड़िएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब चलिए अगले चैप्टर की ओर चलते हैं। अगला जो चैप्टर है वो है हमारा जातक कथा। जो हमारा पहला चैप्टर था उसमें से बस आप यही पढ़ लेंगे ढंग से, यही आ जाएगा। उसके बाद अगला है जातक कथा, लेकिन हाँ सारे पढ़ जरूर लीजिएगा ये वाला, लेकिन ध्यान से पढ़ लीजिएगा अच्छे से, ताकि अगर आता है तो आप अच्छे से कर सके।
इसमें एक चैप्टर है उल्लुक जातकम। इसमें ये वाला इंपॉर्टेंट है आ, लिखा हुआ है अतीते प्रथम कल्पे जाना। तो ये वाला देखिए कितनी बार आया तेरह में आया सत्रह में आया उन्नीस में आया है। इसका भी हिंदी अनुवाद आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा। फिर अगले चैप्टर की ओर चले तो महामना मालवीय। तो इसमें ये वाला काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें मदन मोहन मालवीय जी के बारे में पूरा डिटेल में लिखा हुआ है कि इनका जन्म कहाँ हुआ और मतलब कब हुआ, कहाँ हुआ, उनके पिता का नाम कहाँ है मतलब इन्हीं के बारे में लिखा हुआ है। ये मोस्टimportant है। जैसे सबसे आज की क्लास में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कौन कौन सा था, ये जो पहला हमने आपको बताया ये वाला, दूसरा ये महामना मालवीय जी का। फिर उसके बाद अगर हम आगे चलें तो ये भी इसी चैप्टर का है। देखिए बारह पंद्रह सोलह अठारह में पूछा गया है कि महापुरुष लौकिक प्रलोभनेषु बुद्धा, तो मतलब ये वाला जो है ये भी इंपॉर्टेंट है। इसमें बताया गया, आपको पता होगा महामना मालवीय जी जो है वो महापुरुष हैं, तो इसके बारे में भी आप पढ़ लीजिएगा। उसके बाद अगला जो है ये भी इसी चैप्टर का है। इसमें आपको हिंदी संस्कृत भाषासु भाषासु अस्य समाना अधिकारा आसीत, तो ये वाला, ये देखिए ये सारे आपको मॉडल पेपर में मिल जाएंगे, तो इसलिए केवल हमने यहाँ पर पैसेज ही लगा रखा है, मतलब संस्कृत में ही लगा रखा है, आपको ये सारा मिल जाएगा। लेकिन अगर कोई भी ऐसा टॉपिक है जो आपको नहीं मिल रहा है तो आप कमेंट करके बताइएगा, तो उसकी भी हम जो पीडीएफ बनाकर अपलोड कर देंगे टेलीग्राम पर, वहाँ पर आपको आसानी से सब मिल जाएगा। देखिए ये वाला कितनी बार आया, तेरह में, चौदह में, सोलह में, सत्रह में, अठारह, उन्नीस में ये आया हुआ है, कई बार आया हुआ है, यानी कि इंपॉर्टेंट है। उसके बाद ये तो सारे हमने बता दिए कि गद्य के कितने इंपॉर्टेंट थे, ये सारे आपको अच्छे से पढ़ लेने हैं, पढ़ना सारा है लेकिन ये वाले बहुत अच्छी तरीके से पढ़ लेने हैं क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। उसके बाद हम बात करें अगर श्लोकों की, तो श्लोक में आपके सुभाषितानी के अगर आप यही चैप्टर ढंग से पढ़ लेते हैं, यही है आपका, इसी से पढ़ लीजिए, इसी से आ जाएगा। ये देखिए ग्यारह तेरह अट्ठारह में पूछा गया है पहला वाला, तो इसमें आपको क्या करना होता है, इसमें भी संदर्भ लिखना होगा, अनुवाद लिखना होगा। संदर्भ देखिए लिखा हुआ है कि बस इसमें आपको ये चैप्टर का नाम याद रखना होगा कि किस चैप्टर से ये लिया गया है। तो सुभाषित रत्नानी चैप्टर से लिया गया हुआ है। इसमें लिखा हुआ है भाषासु मुख्या मधुरा दिव्या गिवाड़ ग्रीवाण भारती तस्या ही मधुरम काव्यम तस्मादिपि तस्मादिपि सुभाषितम। तो इसका मतलब होगा भाषाओं में संस्कृत सबसे जो है वो मधुर प्रधान और अलौकिक भाषा है, उससे मधुर कोई काव्य है ही नहीं, और उस काव्य से अधिक मधुर उसके जो उसके सुंदर वचन और सूक्तियां हैं वो हैं। तो इस श्लोक में ये बताया गया है। उसके बाद देखिए ये दे रखा है, ये देखिए आया हुआ है ग्यारह तेरह सत्रह उन्नीस बीस में, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसका मतलब है कि जो सुख चाहने वालों को विद्या का, ये तो आपने एट्थ क्लास में पढ़ा होगा, सुख चाहने वालों को विद्या कहाँ, विद्या चाहने वालों को सुख कहाँ, और सुख की इच्छा करने वालों को विद्या छोड़ देनी चाहिए अथवा विद्या चाहने वालों को सुख छोड़ देना चाहिए। तो ये सारा जो है इम्पॉर्टेंट होते हैं और आपको इनको समझना भी चाहिए, लिखा हुआ है। उसके बाद अगला जो हमारा श्लोक है ये देखिए, चौथा नंबर वाला लिखा हुआ है, इसमें आपको पूर्वत मत लिख दीजिएगा, ये बात याद रखिए, काफ़ी बच्चे गलती कर देते हैं। मान लिया आपका संदर्भ आया, ये वाला मान लेते हैं, आ गया आपके एग्जाम में, आपने क्या लिखा, संदर्भ डाला, पूर्वत लिख दिया, ये गलती बिल्कुल भी मत कीजिएगा। पूर्वत का भाई मतलब होता है जो पहले से लिखा हुआ है, ठीक है। मॉडल पेपर में आप बार बार तो भाई वो छापेंगे नहीं, बार बार तो लिखेंगे नहीं। पूर्वत का मतलब होता है इन्होंने एक बार लिख कर बता दिया, अब ये बार बार नहीं लिख रहे हैं, लेकिन आपको तो लिखना ही होगा ना, क्योंकि आपने तो दोबारा पहले लिखा नहीं है, तो इसलिए पूर्वत मत लिखिएगा, संदर्भ में आपको यही वाली लाइन्स लिखनी पड़ेंगी। तो बस आपको क्या करना है, इसका श्लोक ध्यान रखिएगा और इसका अनुवाद याद रखिएगा, और ये वाला जो संदर्भ है वो आप पहला वाले ही सभी में लिखेंगे। उसके बाद ये वाला देख लीजिए, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि विद्या रूपी धन समस्त धनों में सर्वश्रेष्ठ है, मतलब श्रेष्ठ है, क्योंकि ना तो चोर उसे चुरा सकते हैं, ना राजा उसे छीन सकता है, ना भाई बांट सकता है, ना यह बोझ बनता है, और अर्थात भार रूप इसमें नहीं होता और खर्च करने से निरंतर बढ़ता रहता है। इसमें एक इस पूरे श्लोक में यही कहा गया है कि जो आपका विद्या, जो आपके पास विद्या है वो रहेगी तो आपके ब्रेन में ही, मतलब कहने का मतलब ये है कि जो जितना भी ज्ञान है आपके अंदर है, अगर आप वो किसी से बांटते हैं तो वो बढ़ेगा ही, ठीक है। खर्च का मतलब आप अगर खर्च करते हैं, मतलब उस खर्च करने से बढ़ता ही जाता है, बढ़ता ही जाता है, बढ़ता ही जाता है। आप उसको ना ना ही उसको कोई भाई में आप अपने बांट सकते हैं, ना ही मतलब कोई विद्या कोई चीज़ तो है नहीं जो आप आपस में बांट लेंगे, ना ही कोई राजा है या चोर है वो उसे चुरा लेगा, ठीक है। तो इस तरीके से काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये वाला भी। उसके बाद ये देखिए, ये वाला देखिए यहाँ पर, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि विद्या विवादाय धनम मदाय शक्ति परेशान परिपीडानाय खलस्य साधु विपरीत मेत ज्ञानम ज्ञानाय दा, दानाय चा रक्षणाय। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें देखिए क्या लिखा हुआ है, ये लास्ट ईयर भी एग्जाम में आया था कि जो दुष्ट, जो मतलब जो बे, बेकार लोग होते हैं, मतलब दुष्ट लोग होते हैं जो हमेशा हमेशा लड़ते झगड़ते रहते हैं, तो उनके लिए क्या होता है, धन उन उन लोगों के लिए बताया गया है यहाँ पर कि उनका जो धन होता है वो घमंड के लिए होता है, उनकी जो शक्ति यानी पावर होती है वो दूसरों को सताने के लिए होती है। और जो इसके विपरीत यानी इसके अपोजिट देखें, जो साधु लोग होते हैं, मतलब अच्छे लोग होते हैं, सज्जन लोग, उनकी जो विद्या होती है वो ज्ञान प्राप्ति के लिए होती है, धन दान करने के लिए होता है, और जो पावर होती है, शक्ति, वो दूसरों की रक्षा के लिए होती है। तो ये वाला मोस्ट mostimportant है, लास्ट ईयर भी एग्जाम में पूछा गया था। उसके बाद ये देखिए लगा हुआ है तेरह पंद्रह, यहाँ अट्ठारह बीस में ये भी पूछा गया है। तो जितने भी आज की क्लास में बताए हैं ये सारे ही इंपॉर्टेंट है, दोनों ही हमने आपको चीज़ें बता दी हैं, श्लोक के भी और साथ में गद्यांश भी। तो आशा करते हैं सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझा पाए होंगे। कोई डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं, इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। तो अभी तक आपने वहाँ पर ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लीजिए जाके, वहाँ पर सारी पीडीएफ्स अपलोड कर दी गई हैं, आपको सब कुछ मिल जाएगा। और कोई भी यहाँ पर आपको अनुवाद नहीं मिल रहा हो तो कमेंट करके बताइएगा, उसकी भी पीडीएफ हम अपलोड कर देंगे। इस क्लास में इतने रखते हैं, अगले क्लास में मिलेंगे अगले नए टॉपिक के संग। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।